कपड़े का चुनाव तथा सुरक्षा। क्या आप जानते हैं कि कपड़े का चुनाव कैसे करना, उसे पेंटिंग के लिए कैसे तैयार करना और देखभाल किस तरह करना ताकि उसे कोई नुकसान न हो? ये सब तुम इस अध्याय में सीखेंगे। इसके पहले कि तुम पॉलिस्टर, सूती, रेशम या अन्य प्रकार के कपड़ों पर पेंटिंग शुरू करो, निम्न बातों को समझना और उनका ध्यान रखना जरूरी है। नए कपड़े में स्टार्च यानी कलफ लगी होती है। कलफ हटाने के बाद ही उस पर पेंट करना चाहिए। सूती कपड़े से कलफ हटाने के लिए कपड़े को अच्छी तरह धोना चाहिए। सुखाना चाहिए तथा आयन करना चाहिए। इसी तरह स्टार्च हटाने के लिए पॉलिस्टर तथा रेशमी कपड़ों के ऊपर एक कागज रखकर आयन करना चाहिए। पेंटिंग के 24 घंटे बाद कपड़े के पिछले हिस्से पर आयन करना न भूलें। कपड़े में सूत की संख्या तथा सूत की मोटाई के अनुसार विभिन्न कपड़ों के नमूना लेकर एक नोटबुक में लगावें। इन नमूनों पर पेंटिंग करने के बाद नोटबुक में इन्हें सुखा लें। हर सैंपल पर उपयोग में लिया गया पेंट तथा उसकी मात्रा नोट कर लेना उपयोगी रहेगा। गहरे रंग के काले तथा सफेद कपड़ों के लिए अलग-अलग पेंटिंग तकनीक होती है। ध्यान रखें कि पानी में डुबाने के बाद कोई कपड़े सिकुड़ भी सकते हैं। आइए ताप नियंत्रण तथा कपड़ों की सुरक्षा के बारे में जानें। सूखे हुए टेक्सटाइल तथा एक्रिलिक पेंट को दाग छुड़ाना कठिन होगा, इसलिए एप्रन लगाना या पुराने कपड़े पहनना ठीक रहेगा। पेंट पक्का सेट करने के लिए आयरन बॉक्स का तापमान सही सेट करें। ध्यान रखें कि फैब्रिक के पिछले हिस्से को भी आयन किया जाना है। आयन करने की हिदायतें। अंक जबकि स्त्री याद करने के लिए। सामान्य पेंट को सूखने में 24 घंटे तथा 3D ट्यूब पेंट को तीन दिन लगते हैं। इसके बाद ही प्रेस करना चाहिए। इसी तरह सामान्य पेंट किए कपड़े तीन दिन बाद धोए जावें तथा 3D ट्यूब पेंट के कपड़े सात दिन बाद धोए जावें।